Welcome to current Shiksha. I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी बहुत अच्छी चल रही होगी। आज इस वीडियो में हम 19 October 2023 का शॉर्ट नोट्स के माध्यम से Current Affairs Revision करने वाले हैं। अगर आप लोग इसका पीडीएफ चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए हो, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, जिससे आप लोगों को ऐसे आगे वीडियोस मिलती रहेंगी। आइए आज की शुरुआत करते हैं। भारत ने पहली बार किसके साथ टू प्लस टू वार्ता की है? यहाँ पर भारत ने पहली बार ब्रिटेन के साथ टू प्लस टू वार्ता की है, जिसका आयोजन नई दिल्ली में किया गया था। टू प्लस टू वार्ता में विदेश मंत्री और रक्षा मंत्री यहाँ पर भाग लेते हैं। 2024 में इस बैठक का आयोजन ब्रिटेन में किया जाएगा। कॉमनवेल्थ पार्लियामेंट्री एसोसिएशन का 19वां सम्मेलन सिक्किम में आयोजित किया गया है। पारंपरिक चिकित्सा पर एससीओ का पहला अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन गुवाहाटी, असम में आयोजित किया गया है। बात करें एससीओ की, 2023 में इसका अध्यक्ष भारत था और यहाँ पर एससीओ समिट में एससीओ का नौवां सदस्य ईरान बनाया गया है। पहला संयुक्त राष्ट्र जल सम्मेलन न्यूयॉर्क यूएसए में आयोजित किया गया था। वन वर्ल्ड टीबी समिट का आयोजन वाराणसी में किया गया था। न्यूयॉर्क हडसन नदी के किनारे बसा हुआ है। एससीओ के विदेश मंत्रियों की बैठक गोवा में आयोजित की गई थी। नौवां राष्ट्रमंडल संसदीय संघ सम्मेलन उदयपुर राजस्थान में आयोजित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ने बहुराष्ट्रीय सुरक्षा मिशन कहाँ प्रारंभ किया है? इसका शुभारंभ हैती में किया गया है। बात करें यहाँ पर मेजबान यहाँ पर केन्या है। केन्या की राजधानी नैरोबी है और नैरोबी में ही यूएनईपी का मुख्यालय स्थित है। बात करें यूएनएससी की, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की, तो इसमें जो सदस्य होते हैं उनका कार्यकाल, अस्थायी सदस्यों का कार्यकाल दो वर्ष का होता है। यहाँ पर पांच स्थायी सदस्य होते हैं, उसमें यूएसए, रूस, चीन, यूके, फ्रांस शामिल हैं। दस यहाँ पर अस्थायी सदस्य चुने जाते हैं और इनका कार्यकाल दो वर्ष का होता है। नेक्स्ट है, जी नाइन फैमिली गिरोह लूटपाट हिंसा को रोकने के लिए यहाँ पर शुरू किया गया है। हैती की राजधानी पोर्ट ओ प्रिंस है और यहाँ के प्रधानमंत्री एरियन हेनरी हैं। युकाटन चैनल मेक्सिको की खाड़ी और कैरेबियन सागर को जोड़ता है। युकाटन चैनल मेक्सिको और क्यूबा को अलग करता है। नेक्स्ट है, सेंट्रल अमेरिका में यहाँ पर जो देश हैं उनके बारे में देख लेते हैं। पहला है Belize, Guatemala, Ecuador, Honduras, Nicaragua, Costa Rica, Panama, यहाँ पर इसके सेंट्रल अमेरिका के देश हैं। मैक्सिको और साउथ अमेरिका, यहाँ पर इनको जब जोड़ देते हैं तो लैटिन अमेरिका बन जाता है। लैटिन अमेरिका के मूल निवासियों को रेड इंडियंस भी कहा जाता है। नेक्स्ट है, कैरेबियन सागर में चक्रवात को हैरिकेन कहते हैं।
ऑस्ट्रेलिया में चक्रवात को विली विलीज कहा जाता है। चीनी का कटोरा क्यूबा को कहते हैं। क्यूबा की राजधानी हवाना है। यूएन महासभा का सेवेंटी एट्थ अध्यक्ष डेनिस फ्रांसिस को बनाया गया है और ये त्रिनिदाद और टोबैगो के रहने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व पशु स्वास्थ्य संगठन ने भारत को किससे मुक्त घोषित किया है? यहाँ पर विश्व पशु स्वास्थ्य संगठन ने भारत को बर्ड फ्लू से स्वतंत्र घोषित किया है। बर्ड फ्लू एक एवियन इन्फ्लुएंजा है जो कि H five N one virus से फैलता है। इस इसके जो दुष्प्रभाव हैं वो मुर्गी पालन और अंडा यहाँ पर पालन जो है ये प्रभावित होता है। विश्व पशु स्वास्थ्य संगठन की स्थापना 1924 में हुई थी। इसका मुख्यालय पेरिस फ्रांस में स्थित है। ब्लैक फंगस को म्यूकर माइकोसिस के द्वारा होता है। अंडा उत्पादन में भारत तीसरे नंबर पर है विश्व में और वहीं भारत में टॉप पर आंध्र प्रदेश है। नेक्स्ट है, ट्रैकोमा फ्री घोषित इराक को हाल ही में किया गया था। इराक की राजधानी बगदाद है। ट्रैकोमा आंखों में यहाँ पर इसमें जलन पैदा हो जाती है और आंखें जो है लाल हो जाती हैं। रुबेला फ्री हाल ही में भूटान को घोषित किया गया था और तिमोर लिस्ते को भी रुबेला फ्री घोषित किया गया है। तिमोर लिस्ते आसियान का ग्यारहवां सदस्य हाल ही में बना था। भारत को पोलियो मुक्त 2014 में घोषित किया गया था। भारत में पोलियो का अंतिम केस 2011 में पश्चिम बंगाल में पाया गया था। चेचक मुक्त भारत को घोषित किया जा चुका है। यहाँ पर चेचक का जो टीका है ये विश्व का पहला टीका था जिसको एडवर्ड जेनर ने बनाया था और इनको मेडिसिन का पहला नोबेल पुरस्कार भी इसके लिए दिया गया था। चेचक एक वायरस से होने वाला रोग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के सुप्रीम कोर्ट ने समलैंगिक विवाह को कानूनी मान्यता देने से इनकार कर दिया है? यहाँ पर भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने समलैंगिक विवाह को कानूनी मान्यता देने से इनकार कर दिया है। यहाँ पर पांच जजों की बेंच बैठी थी और ये संवैधानिक बेंच थी। आपको बता दें कि संवैधानिक बेंच जो होती है उसमें पाँच से ज़्यादा ही जज होते हैं। इसमें फैसला तीन दो से रहा। जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ और जस्टिस हिमा कोहली ने यहाँ पर इसके अगेंस्ट में वोट किया था। L G B T Q I A plus समुदाय इससे संबंधित हैं। चौंतीस देशों में समलैंगिक विवाह को मान्यता दी जा चुकी है। नवतेज कौर केस में समलैंगिक समलैंगिकता अपराध नहीं है, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने पहले कहा था। पुट्टास्वामी केस निजता का अधिकार यानी कि मौलिक अधिकार से संबंधित है और privacy, right to privacy article 21 में दिया गया है। केशवानंद भारती केस 24 अप्रैल 1973 को आया था। इसमें अब तक की सबसे बड़ी बेंच तेरह जजों की बैठी है और जिसके तहत प्रस्तावना संविधान का अभिन्न अंग है, इसको बताया गया था और संविधान का मूल ढांचा सिद्धांत इसी के माध्यम से दिया गया था। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि संसद जो है मूलभूत ढांचे को छोड़कर कहीं पर भी संशोधन कर सकती है। नेक्स्ट है इंदिरा साहनी केस। इंदिरा कहानी इंदिरा साहनी केस से आरक्षण की सीमा 50 परसेंट सीमित कर दी गई। आरक्षण 50 परसेंट से ज़्यादा नहीं दिया जा सकता है। विशेष परिस्थितियों में ऐसा किया जा सकता है, लेकिन अभी तक ऐसा नहीं किया गया है। मिनर्वा मिल्स केस मौलिक अधिकार और डीपीएसपी एक दूसरे के पूरक हैं, इससे संबंधित था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस 2023 कब मनाया गया है? इसको सत्ताईस अक्टूबर सत्रह अक्टूबर को मनाया गया है, जिसकी थीम सभ्य कार्य और सामाजिक है। एसडीजी वन में नो पॉवर्टी यानी कि जीरो गरीबी दी गई है और इसका जो लक्ष्य है 2018 से 2027 तक का दशक जो है ये गरीबी उन्मूलन से संबंधित है। Poverty poverty and un British rule in India book Dada Bhai Naoroji ने लिखा था। दादा भाई नौरोजी की बात करें तो ये कांग्रेस के तीन बार अध्यक्ष रहे थे। दादा भाई नौरोजी को वयोवृद्ध व्यक्ति कहा जाता है। इन्होंने धन निष्कासन सिद्धांत दिया था। राफ्त गोफ्तार इनकी एक पत्रिका थी। मरुस्थलीकरण रोकथाम दिवस 17 जून को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन 2023 कहाँ आयोजित हुआ है? इसका आयोजन बर्लिन जर्मनी में किया गया है 17 अक्टूबर को। महामारी रोकना, पहले से तैयार रहना, टीबी और कोरोना का उन्मूलन इससे यहाँ पर प्रमुख बिंदु थे। वैश्विक जैव ईंधन गठबंधन का शुभारंभ भारत ने किया है। इंडिया स्मार्ट सिटी कॉन्क्लेव 2023 का आयोजन इंदौर मध्य प्रदेश में किया गया है। भारत और यूरोपियन संघ का ग्लोबल गेटवे सम्मेलन मेघालय में आयोजित किया गया है। मिशन मशीन can see 2023 शिखर सम्मेलन दुबई यूएई में आयोजित हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तिलापिया पार्वो वायरस का संबंध किससे है? यहाँ पर इसका संबंध मछली से है। मछली जो है ये मीठे पानी की मछली प्रजाति में रोग कारक यहाँ पर होती है। रानीपेट तमिलनाडु में इसको खोजा गया है। भारत तीसरा कंट्री है जहाँ पर ये मछली पाई, ये वायरस पाया गया है। इससे पहले चीन और थाईलैंड में ये तिलापिया पार्वो वायरस पाया जा चुका है मछलियों में। नेक्स्ट है Grand Bank Newfoundland North America में स्थित है और ये मछली मछली यहाँ पर पकड़ने का प्रमुख केंद्र है।
राष्ट्रीय जलीय जीव भारत का गंगेटिक डॉल्फिन है और इसको शुशु भी कहा जाता है और ये अंधी होती है। 5 अक्टूबर को राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस मनाया जाता है। हाइड्रोफोबिया यानी कि पानी से डर लगना, और ऐसा रैबिडो वायरस से होता है जिससे रेबीज़ होता है। रेबीज़ की वैक्सीन लुइस पाश्चर ने खोजा था और ये कुत्ते के काटने से ऐसा हो जाता है। Swine flu H five H one N one से होता है। Bird flu H five N one से होता है। Swine flu H one N one से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, I S O नौ हज़ार एक दो हज़ार पंद्रह प्रमाणित होने वाला देश का पहला महिला पुलिस थाना कौन सा है? यहाँ पर भोपाल पहला पुलिस थाना है जिसको I S O नौ हज़ार एक और दो हज़ार ग्यारह प्रमाणित किया गया है, दो हज़ार पंद्रह प्रमाणित किया गया है। इसको स्वच्छता, शौचालय, भोजन और सीसीटीवी सुविधा यहाँ पर प्रोवाइड करने के लिए ऐसा प्रमाण पत्र दिया गया है। राष्ट्रीय जल पुरस्कार पर यहाँ पर पहला स्थान मध्य प्रदेश को मिला है। भारत का पहला यूनिटी मॉल उज्जैन मध्य प्रदेश में खोला गया है। अंतर्राष्ट्रीय धम्म सम्मेलन भोपाल में आयोजित किया गया है। भारत का पहला सोलर सिटी सांची मध्य प्रदेश को बनाया गया है। Statue of oneness Omkareshwar Madhya Pradesh में स्थित है और ये आदि शंकराचार्य की प्रतिमा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिवंगत हुए नोबेल शांति पुरस्कृत मार्टी अहतिसारी का संबंध किससे है? इनका संबंध फिनलैंड से है और ये यहाँ के पूर्व राष्ट्रपति हैं। 2008 में इनको नोबेल पुरस्कार दिया गया था संघर्ष रोकने के लिए। बात करें फिनलैंड की तो फिनलैंड की राजधानी हेलसिंकी है। फिनलैंड को झीलों का देश कहा जाता है। फिनलैंड नाटो का इकतीसवां मेंबर भी बना है। नेक्स्ट है, बात कर लें यहाँ पर 2023 में नोबेल पुरस्कार जिनको दिए गए हैं। अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार 2023 क्लाउडिया गोल्डिन को दिया गया है। शांति का नोबेल पुरस्कार नरगेशी मोहम्मदी को दिया गया है और ये ईरान की रहने वाली हैं। साहित्य 2023 का नोबेल पुरस्कार जॉन फासे को दिया गया है। भौतिकी में 2023 नोबेल पुरस्कार पियरे एंगोस्टिनी फेरेक और एनी ह्यूलियर को दिया गया है। चिकित्सा 2023 नोबेल पुरस्कार कैटलिन कारिको और विशमैन को दिया गया है। रसायन 2023 में मोंगी बॉबेडी, लुइस ब्रूस और एलेक्सी एकिमोव को दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वच्छ त्यौहार स्वस्थ त्यौहार अभियान किसने प्रारंभ किया है? यहाँ पर उत्तर प्रदेश ने स्वच्छ त्यौहार स्वस्थ त्यौहार अभियान प्रारंभ किया है, जिसका शुभारंभ योगी आदित्यनाथ ने किया है। नवरात्रि, दीपावली, दशहरा यहाँ पर पर्व आने वाले हैं और इनमें सफाई को ध्यान में रखते हुए इस त्यौहार को शुरू किया गया है। स्वच्छता ईश्वर के बगल में रहती है, इसका वाक्य है। बंगस वैली फेस्टिवल जम्मू कश्मीर में मनाया गया है। नवरोज़ नववर्ष पारसी समुदाय से संबंधित है। मक्खन महोत्सव अंडूरी उत्तराखंड में आयोजित किया गया है। कृषि त्यौहार नुआखाई उड़ीसा में मनाया जाता है।
सांस्कृतिक महोत्सव आदि पेरक्कू तमिलनाडु में आयोजित किया गया है। बोनालू उत्सव तेलंगाना में मनाया जाता है। चचिन चराई महोत्सव अरुणाचल प्रदेश में मनाया जाता है। केर पूजा, खारची पूजा त्रिपुरा में आयोजित की जाती है। I hope आप लोग को वीडियो अच्छी लगी होगी। इसका पीडीएफ आप लोग को टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा। अगर आप लोगों का कोई सुझाव हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक आप लोग अपना ध्यान रखें। धन्यवाद। जय हिंद।